गुजरात के मुख्य मंत्री श्री भुपेंद्र भाई पतेल, स्थानिय साउसत, स्री यार पाटिल, केंद्रियम मंत्री परिशत के मेरे साथी, देश की डायमंड इंडुस्ट्री के जाने माने सभी चहरे, अन्य महानुभाव, देवियों और सज्जनों, नमश्कार, हूरट एटले हूरट, सूरत पासे इतिहासनों अनुभाव, वर्तमानमा रप्तार, अने भविश्यनी दुरंदेशी, एनुँ नाम सूरत, अन्य मारू हूरा देवु, के काम मां लोचो मारे नहीं, अने खामा मां लोचो छोडे देई। आम बधी बाते, सूरतिने गम्मे जटली उतावल हूए, पन खानी पिनी दुकाने, अरदो कलाग लाइड बाव वर्तमार पड़े पाणी हूए, पन बज्यानी रारी ये जवादू, इटले जवादू, सरत्पुन में चंडी पड़वो, दुनिया की धामा पर जाए, आमारो हुर्ती, फुत्पास पर परिवार साथे गारी खातो हूए, अने मोजी ये वो साइब, के नाका परनू सरकल में याँ आटो मार मनना जया, पन वीश्वागू फरे, मने आचे चालिश पिस्तालिश वर्ष पहला, शवराष्ट्र ना भाईयो सुरत तर बढ़या, तमारा सवराष्ट्र ना जुना मित्रों नुम पूछू, के अवे तमें स्वराष्ट्र ने सुरत आया जोद के उलागे हैं, कि के अमारा हूरत बाँ अन्य हमारा कढ़िया वाड़ मां बार अंतर, कि चार्लीज प्रिस्तालीज उस्पेल नी बात करूं तब को शुआ जो कि अमारत यां काठिया वाड मां जो अहां में हां मोटर साइकल तक्राईगी तो के तलवारू कड़बानी बात था है पंकि जो सूरत मां मोटर साइकल तक्रानी हुआ ए इला तरत वोलो के जोनी भाई साथियों आज सूरत सहर की भवेता में एक और डायमंड जुड़ गया है और डायमंड भी छोटा मोटा नहीं है बलकि यह तो दुनिया में सर्वस्रेष्ट है इस डायमंड की चमक के आगे दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारतों की चमक फीकी पड़ रही है और अभी बलब भाई लाल जी भाई पूरी नम्रता के साथ अपनी बात बता रहे थे और शायद इतने बड़े मिशन की सफलता के पीछे उनकी ये नम्रता सबको साथ लेने का स्वभाव इसके लिए जितनी बढ़ाई मैं इस तीम को दूँ उतनी कम है बलब भाई ने कहा कि मुझे पांची मिनिट मिला है लेकिन बलब भाई आपके साथ तो कीरन जुड़ा हुआ है और कीरन में पूरे सुर्य को समझने का सामर्त होता है और इसलिए आपके लिए पांच मिनिट एक बहुत बड़ी शक्ति क्या परिचे बन जाती है अब दुनिया में कोई भी कहेगा डायमंड बूर्स तो सुरत का नाम साथ आएगा भारत का नाम भी आएगा सुरत डायमंड बूर्स भारतिय डिजाइन भारतिय डिजाइनर्स भारतिय मटियल और भारतिय कंसेप्ट के सामर्थ को दिखाता है यह बिल्डिंग नए भारत के नए सामर्थ और नए संकल्प का प्रतीक है मैं सुरत डायमंड बूर्स के लिए डायमंड निर्स्ट्री को सुरत को गुजरात को पूरे देश को बधाई देता हूं कि मुझे कुछ हिस्सा देख रहे का आउसर मिला क्योंकि मैं नहीं चाहता है कि आप लोगों को ज्यादा इंतिजार करना पड़े लेकिन मैंने कहां इनको पुराने दोस्त है तो कुछनों कुछ बताता रहता हूं मैंने कहां कि आप जो एंवायर्मेंट की दुनिया के वकील है ग्रीन बिल्डिंग क्या होता है जरा बुला करके दिखाईए दूसरा मैंने कहा पूरे देश से आर्किटेक्चर और स्ट्रक्चर और एंजिनियर के जो स्टूडन्स है उनको कहिए का आप आईए और स्टडी कीजिए कि बिल्डिंग की रचना आदोनिक रुप में कैसे होती है और मैंने यह भी कहां कि लैंड्सकेपिंग कैसे हो पंच तत्व की कलपना क्या होती है उसको देखने के लिए भी लैंड्सकेप की दुनिया में जो काम करते हैं उनको भी बुलाईए साथियों आज सूरत के लोगों को यहां के वापारियों कारोबारियों को दो और उपहार मिल रहे हैं आज ही सूरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकारपन हुआ है और दूसरा बड़ा काम यह हुआ है कि अब सूरत एरपोर्ट को इंट्रनेशनल एरपोर्ट का दर्जा मिल गया है सूरतियों की बर्सो पुरा निमांग आज पूरी हुई है और मुझे याद है जब मैं पहले आता था यहां तो सूरत का एरपोर्ट कभी-कभी लगता है बस्टे से जादा अच्छा के एरपोर्ट अच्छा बस्टे से अच्छा लगता है इतना एक जोपड़ी जैसा था आज कहां से कहां पहुँच गए यह सूरत का सामर्थ दिखाता है सूरत से दुबई की फ्लाइट आज से शुरू हो रही है बहुत जल्द होंकों के लिए भी फ्लाइट शुरू होगी गुजरात के साथ ही और आज जब यह सूरत का एरपोर्ट बना है तब गुजरात में अब तीन इंट्रनेस्टल एरपोर्ट हो गए हैं इससे डाइमंड के लावा यहां की टेक्स्टाइल इंडस्ट्री तुरिजम इंडस्ट्री एजुकेशन और स्किल सरीथ हर सेक्टर को लाब होगा मैं शांदार तर्मिनल और इंट्रनेस्टल एरपोर्ट के लिए सूरत वासियों को गुजरात वासियों को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ मेरे परिवार जानों सूरत सहर के साथ मेरा जो आत्मिय लगाव है उसको शब्दों में बया करने की जरूत नहीं है आप लोग भली भाती जानते हैं सूरत ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है और सूरत ने सिखाया है कि जब सबका प्रयाज होता है तो हम कैसे बड़ी से बड़ी चुनोतियों का सामना कर सकते हैं सूरत की मिट्टी में ही कुछ बात है जो इसे सबसे अलग बनाती है और सूरतियों का सामर्थ उसका मुकाबला मिलना मुश्किल होता है हम सब जानते हैं कि सूरत सहर की यात्रा कितने उतार चड़ाओं से भरी रही है अंग्रेज भी यहां का वैभाव देखकर सबसे पहले सूरत आये आये थे एक जमाने में दुनिया के सबसे बड़े समुद्री जहाज सूरत में ही बना करते थे सूरत के इतिहास में अनेक मार बड़े-बड़े संकट आये लिकिन सूरतियों ने मिलकर हर एक से मुकाबला किया वो भी एक वक्त था कहते थे कि 84 देशों के शीप के जंडे यहां फैरते थे और आज यह मतुरवाई बता रहे थे कब 125 देशों के जंडे यहां फैरने वाले हैं कभी गंभीर बिमारियों में सूरत फस गया कभी तापी में बाण आई कि मैंने तो वो दोर निकड से देखा है जब भाती भाती की निराशा फैलाई गई कि सूरत की स्पिरिट को चुनोती दी गई है लेकिन मुझे पूरा भरोसा था कि कि सूरत संकर से तो भेगा ही नए सामर्त के साथ दुनिया में अपना स्थान भी बनाएगा और आज देखिए आज ये शहर दुनिया के सबसे तेजी से आगे बढ़ते टॉप टेन शहरों में है सूरत का स्ट्रीट फूर सूरत में स्वच्चता सूरत में स्कील डवलप्मेंट का काम सब कोच शांदार होता रहा है कभी सूरत की पहचान संसीटी की थी यहां के लोगों ने अपने परिश्र में पूरी तांकत से महनत की पराकास्टा करके इसको डाइमन सिटी बनाया सिल्क सिटी बनाया आप सभी ने और महनत की और सूरत ब्रीच सिटी मना आज लाखों लाख युवाओं के लिए सूरत ड्रीम सिटी है और अब सूरत आईटी के एक शेत्र में भी आगे बढ़ रहा है ऐसे आधुनिक होते सूरत को डाइमन बूर्श के तौर पर इतनी बड़ी बिल्डिंग मिलना अपने आप में अइतिहासिक है साथियों आज कल आप सभी मोदी की गारंटी की चर्चा खूब सुनते होंगे हाल के दुनाव में जो चुनाव नतीजह आए उसके बाद ये चर्चा और बढ़ गई है लेकिन सूरत के लोग तो मोदी की गारंटी को बहुत पहले से जानते हैं यहां के परिश्रमी लोगों ने मोदी की गारंटी को सच्चाई में बदलते देखा है और इसी गारंटी का उधारन ये सूरत डायमंड बूर्ज भी है मुझे आध हैं बरसों पहले आप सभी साथिक की स्तरह मुझे अपनी समस्याएं बताते थे यहां तो डायमंड के कारोबार से जुड़े कारीगरों छोटे बड़े व्यापारियों से जुड़ी लाखों लोगों की पूरी कॉम्मेनिटी है लेकिन उनकी बड़ी परिशानी यह थी कि छोटी छोटी बातों के लिए उन्हें दूर दूर तक जाना पड़ता था रोल डायमंड को देखने और खरीद देख लिए अगर विदेश जाना है तो उसमें भी अड़्चने आती थी सप्लाई और वेल्यू चेंज से जुड़ी समस्याएं पूरे कारवबार को प्रभावित करते थी डायमंड इंडिस्ट्री से जुड़े साथ ही बार बार मुझसे इन समस्याओं के समाधान की मांग करते थी इसी माहौल में 2014 में दिल्ली में वर्ल डायमंड कांफरंस हुई थी और तब ही मैंने डायमंड सेक्टर के लिए स्पेशल नोटिफाइड जोन स्थापित करने की गोश्णा की थी इसी ने सूरण डायमंड बूर्ष के सपने को साकार करने का रास्ता बनाया हमने कानून में संसोतन भी किये अब आज सूरण डायमंड बूर्ष के रूप में इंट्रनेशनल ट्रेड का एक बहुत बड़ा सेंटर यहां बनकर तयार है रौ डायमंड हो पालिउट्प डायमंड हो लैबगरूंड डायमंड हो यहां फिर बनी मनाई ज्वालरी कि आज हर प्रकार का व्यापार एक ही छत के नीचे संबव हो गया है कामगार हो कारीगर हो व्यापारी हो सब के लिए हैं सूरण डायमंड बुर्स वन स्टॉप सेंटर है यहां इंटरनेशनल बैंकिंग और सुरक्षित वॉल्फ की सुविदा है यहां रिटेज ज्वैलरी बिज्देश के लिए ज्वैलरी मॉल है सुरत की डायमंड रिज्दी पहले से ही आठ लाग से अधिक लोगों को रोजगार दे रही है अब सुरत डायमंड बुर्च से भी डेड़ लाग साथियों को रोजगार मिलने वाला है नए मैं डायमंड के व्यापार कारोबार से जुड़े आप सभी साथियों की प्रसंसा करूंगा जिनों ने इस इन्रस्वी को नई उचाई देने के लिए दिन रात एक किया है चाथ क्यों सूरत ने गुजरात को देश को बहुत कुछ दिया है लेकिन सूरत में इससे भी कहीं अधीक सामर्त है मेरे इसाबचे तो शुरुवात है हमें और आगे बढ़ना है आप सभी जानते हैं कि बीते दस वरसों में भारत दसवे नंबर की आर्थिक ताकत से उपरूट कर दुनिया में पांचवे नंबर की आर्थिक शक्ति के रुप में उबरा है और अब मोदी ने देश को गारंटी दी है कि अपनी तीसरी पारी में भारत दुनिया की टॉप तीन एकानोमी में जरूर शामिल होगा सरकान ने आने वाले पतीज साल का भी टार्गेट ताय किया है पाइव ट्रिलियंड डालर का लक्ष हो तेन ट्रिलियंड डालर का लक्ष हो हम इन सभी पर काम कर रहे हैं हम देश के एक्सपोर्ट को भी रिकॉर्ड उन्चाई पर ले जाने के लिए काम कर रहे हैं ऐसे मैं सूरत की और विशेश कर सूरत की डायमंड निरिस्टी की जिम्मेदारी भी अनेक गुना बढ़ गई है यहां सूरत के सभी दिगज मौझूद है शूरत सहर को भी यह टार्गेट टाय करना चाहिए कि देश के बढ़ते हुए एक्सपोर्ट में शूरत सहर की भागिदारी और कैसे बढ़े यह डायमंड सेक्टर के लिए जैम्स और ज्वैलरी सेक्टर के लिए चुनोती भी है आउसर भी है अभी डायमंड ज्वैलरी के एक्सपोर्ट में भारत बहुत आगे है सिल्वर कट डायमंड और लेब गुर्ण डायमंड में भी हम अग्रणी है लेकिन अगर पूरे जैम्स वैलरी सेक्टर की बात करें तो दुनिया के टोटल एक्सपोर्ट में भारत का शेर सिर्प साड़े तीन परसेट है सूरत अगर ठान ले तो बहुत ही जल्द जैम्स वैलरी एक्सपोर्ट में डबल डिजिट में आ सकते हैं और मैं आपको गारंटी देता हूँ आपके हर प्रयास में सरकार आपके साथ खड़ी है हमने तो पहले से ही इस सेक्टर को एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए फोकस एडिया के रुप में चुना है पेटेंटेट डिजाइन को प्रोशान देना हो एक्सपोर्ट प्रोडक्स को डावर्सिफाई करना हो दूसरे देशों के साथ मिलकर बहतर तक्रिक की खोज करना हो लेब ग्रोन या ग्रीन डायमंड को बढ़ावा देना हो ऐसे अनेक प्रयास केंद्र सरकार कर रही है ग्रीन डायमंड को प्रोशान देने के लिए सरकार ने बजेट में भी विशेश प्रावधान किये हैं आपको इन सारे प्रयासों का जादा से जाइदा फाइदा उठाना है आज अंतराश्य स्तर पर जो माहोल आप भी अनुभू करते होंगे आप दुनिया भर में जाते हैं दुनिया के नेक देश के लोग यहां बैठे हैं आज विश्व का माहोल भारत के पक्ष में हैं आज पुरी दुनिया में भारत की सांख बुलंदी पर हैं दुनिया भर में भारत की चर्चा हो रही है मेडिन इंडिया अब एक ससक्त ब्रांड बन चुका है इसका बहुत बड़ा लाब आपके बिजनेस को मिलना तय है आपुशन उद्योग तो मिलना तय है इसलिए मैं आप सभी से कहूंगा संकल्प लीजिए और इसे सिद्ध कीजिए साथियों आप सभी का सामर्थ बढ़ाने के लिए सरकार सूरत शहर का भी सामर्थ और बढ़ा रही है हमारी सरकार सूरत में आधुनिक इंफ्रासेक्टर के निर्मान पर विशेश बल दे रही है आज सूरत के पास अपना इंटरनेस्टला एरपोर्ट है आज सूरत के पास अपनी मेट्रो रेल सर्वीस है आज सूरत पोर्ट पर कितने ही एहम प्रोडक्स की हैंडलिंग होती है आज सूरत के पास हजीरा पोर्ट है गहरे पानी का LNG टर्मिलर और मल्टी कार्गो पोर्ट है सूरत लगाता और अंतराश्टिय व्यापारिक केंद्रों से जूड रहा है और ऐसी इंटरनेस्टल कनेक्टिविटी दुनिया के बहुत कम शहरों में ही है सूरत को बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट से भी जूड़ा गया है यहां वेस्टरन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर पर भी तेजी से काम चल रहा है इससे उत्तर और पुर्वी भारत तक सूरत की रेल कनेक्टिविटी ससकत होगी दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रेस वे भी सूरत के व्यापार कारोबार को नए अवसर देने वाला है ऐसी आधुनिक कनेक्टिविटी पाने वाला सूरत एक तरह से देश का इकलोता शहर है आप सभी इसका जान्दा से ज़्यादा लाब उठाईए सूरत आगे बढ़ेगा तो गुजरात आगे बढ़ेगा और गुजरात आगे बढ़ेगा तो मेरा देश आगे बढ़ेगा इसके साथ और अनेक संभावनाय जुड़ी हुई है इतने देशों का लोगों का आना जाना एक प्रकार से एक ग्लोबल सीटी के रूप में कन्वर्ट हो रहा है लगुभारत तो बन चुका है अभी जब जी ट्वेंटी समीट हुई तो हमने कॉम्मिनिकेशन के लिए टेक्नॉलोजी का भरपूर उपयोग किया ड्राइवर हिंदी जानता है उसके साथ बैटे हुए मेहमान फ्रेंच जानते हैं तो बात कैसे करेंगे तो हमने मोबाइल एप के द्वारा व्यवस्ता की को फ्रेंच बोलते थे और ड्राइवर को हिंदी में सुनाई देता था ड्राइवर हिंदी बोलता था उसको फ्रेंच में सुनाई देता था मैं चाहूंगा कि हमारे इस बिस्व भर के लोग आने वाले हैं कि लेंग्वेज की दृष्टी से कॉम्मिनिकेशन के लिए आपको जो मदद चाहिए बारत सरकार जुरूर आपको मदद करेगी और एक मोबाइल फोन मोबाइल एप के द्वारा भाशिनी एप के द्वारा इस काम से हम सरत करेंगे मैं मुख्यमंत्री जी से भी सुझाव दूंगा कि यहां जो नर्वद उनिवर्सिटी है वे बिन्न भाशाओं में इंटर्पिटर तयार करने के लिए कोर्सिश शुरू करें और यहां के बच्चों को ही दुनिया के अनेक भाशाओं में इंटर्परेशन आए ताकि जो व्या हम हमारी युवाब पीडी को मिल सकता है और ग्लोबल हम बनाने की जरूरत होती है उसमें कॉम्मिनिकेशन एक बहुत बढ़ी आवश्यक्ता होती है और टेक्नोलोजी बहुत मज़द कर रही है लेकिन साथ-साथ यह भी आवशक है मैं विश्वास करता हूं कि बहुत ही जल सुरत राइमेंड बूर्ष की और सुरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं अगले महिने वाइबरेंट गुजरात समीट भी होने जा रहा है मैं इसके लिए भी गुजरात को अगरिम सुब कामराई देता हूं और गुजरात का ये प्रयास देश को भी काम आ रहा है और इतने मैं गुजरात को विशेश्ट रूप से बढ़ाई देता हूं आप सब इतनी बड़ी तादाद में विकास के जोत्सव का अज मनाने के लिए कट्टे हुए हैं तेकि कितना बड़ा परिवर्तन आ गया है देश का हर व्यक्ति विकास के प्रति प्रतिबद्ध होता जा रहा है ये भारत के लिए आगे बढ़ने के सबसे बड़े सुख संकेत हैं बैं फिर एक बार वलब भाई और उनकी पूरी टीम को रदय से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं और मुझे पता है अगर बीच म कोवीड की समस्या ना आई होती तो शायद ये काम हम और जल्दी पूरा कर देते हैं लेकिन कोवीड के कारण कुछ कामों में रुकावट रही थी लेकिन आज ये सपन पूरा देख करके मिज़े बड़ा आनंद हो रहा है मेरी तर्प से बहुत-बहुत बदाई धन्यवाद मेरी थी लेकिन कोवीड कर देख कर दोरा कर दोब होती है